नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम डिस्कस करने वाले हैं weekly current affair international relation के। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। पहला आर्टिकल है South Korea host first summit for Pacific Islands leaders. अब यहाँ पर आप सभी को पता होगा कि पैसिफिक ओशन में रिसेंट टाइम में बहुत से इश्यूज चल रहे हैं, खासकर जो चाइना है वो अपनी डोमिनेंस को यहाँ पर एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा है। तो इसी चीज़ को कंटेन करने के लिए South Korea ने जो भी लाइक माइंडेड कंट्रीज आसपास के एरिया में उसे मिली उनके साथ इस समिट को होस्ट किया। अब ये पहली समिट थी जहां पर जो आपके एशिया पैसिफिक के जो भी मेजर आइलैंड्स थे, जैसे मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, इन सभी के leaders ने आकर इसमें पार्टिसिपेट किया है। अभी के लिए इसमें मेजर फोकस रहा कि हम कैसे आने वाले समय में क्लाइमेट चेंज के साथ फाइट करेंगे। अब ये एफर्ट्स और ज़्यादा इंक्रीज़ करने की ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर बहुत से छोटे-छोटे आपको आइलैंड्स देखने को मिलते हैं, जैसे टोगो हो गया, फिजी हो गया। अब इनके ऊपर संकट मंडराता रहता है कि भाई जो क्लाइमेट चेंज होगा तो ये किसी दिन डूब जाएंगे पानी में। तो इस वजह से क्लाइमेट चेंज एक मेजर फोकस रहा यहाँ पे। दूसरी चीज़ यहाँ पर फोकस की गई कि कैसे पीसफुल, फ्री और प्रॉस्परस इस रीजन को बनाया जा सके, क्योंकि चाइना की डोमिनेंस के कारण इस चीज़ को सर्टेन करना थोड़ा मुश्किल लग रहा था। इसके अलावा यहाँ पर रूल बेस्ड ऑर्डर को स्टैब्लिश करने के ऊपर भी इस समिट में एजेंडा रहा हमारा। तो इन शॉर्ट अगर आपसे पूछी जाए कि फर्स्ट पैसिफिक आइलैंड leaders की समिट कहाँ पर हुई थी, तो आपको याद रखना है South Korea. इसके अलावा क्या इसके मेजर ऑब्जेक्टिव रहे, ये भी आपको याद रखना है। इस आर्टिकल में हमारे लिए पोलैंड का नक्शा जानना जरूरी है। अब यहाँ सबसे पहले आप देखिए नॉर्थ में आता है आपका बाल्टिक सी, फिर आ जाता है आपका रशिया, फिर लुथेनिया, बेलारूस, यूक्रेन, स्लोवाकिया वाला हिस्सा ये है, फिर check Republic and then Germany. ये आपको जानना इसलिए भी ज़रूरी है, इस बार यूक्रेन के बारे में आपसे पूछा गया था और लगभग इसी तरह से उसके आसपास की कंट्रीज आपको बताई गई थी, जहां पर आप ये देखिए लुथेनिया भी आपको गिवन था और इसी के ऊपर एक कंट्री है लिथुआनिया, वो भी आपको गिवन था, और ये चेक रिपब्लिक भी आपको गिवन था। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में इसके बारे में भी आपको क्वेश्चन आ जाए। अब इस आर्टिकल का कंटेक्स्ट भी जान लेते हैं। यहाँ पर जो पोलैंड के प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने कहा है कि वो इस चीज़ को चेक करेंगे कि कहीं ऑपोजिशन को रशिया सपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं। इस वजह से ये काफ़ी एरिया सुर्खी में रहा है। अभी रिसेंटली इन्होंने इस पार्ट का भी नाम चेंज किया है। आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि इस पार्ट का पोलैंड ने नाम क्या रखा है। इस आर्टिकल में बताया गया है कि इस साल भारत शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो समिट है इसे होस्ट करने वाला है, बट पहले हम इसे फिजिकली होस्ट करने वाले थे, अब कहा जा रहा है कि इसे वर्चुअल होस्ट किया जाएगा। इसके पीछे कोई भी रीज़न नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर एक बार हम समझ लेते हैं कि ये पहली बार है कि भारत इसकी चेयरमैनशिप अक्वायर कर रहा है। ये ट्वेंटी सेकेंड आपकी समिट है इसकी, जिसमें मतलब पहली बार भारत इसे चेयर करेगा। अब India की इस बार की थीम क्या है? टुवर्ड्स अ सिक्योर। अब सिक्योर क्या है? ये 2018 में मोदी जी ने एक निमोनिक्स दिया था, इसकी फुल फॉर्म है security, economy and trade, connectivity, Unity, respect for territorial sovereignty and integrity and environment. तो हमारा जो फोकस है इन सभी पार्ट पे रहेगा। इसके अलावा हमने कुछ नए पिलर भी इसमें ऐड किए हैं, जैसे स्टार्टअप एंड इनोवेशन, इसके ऊपर हमारा फोकस रहेगा। ट्रेडिशनल मेडिसिन, जैसे India में आपको आयुर्वेदा देखने को मिलता है, इसके अलावा यूनानी और बहुत सी अलग-अलग प्रैक्टिसेस देखने को मिलते हैं, इसे किस तरह से प्रमोट किया जाए इसके बारे में यहाँ पे बात होगी। डिजिटल इंक्लूजन के ऊपर फोकस होगा, यूथ एम्पावरमेंट के ऊपर फोकस होगा एंड शेयर्ड बुद्धिस्ट हेरिटेज के ऊपर हमारा फोकस रहेगा। यहाँ पर हम चाहते हैं कि हम पीपल टू पीपल टाई को इन सभी कंट्रीज के साथ इंप्रूव करें, जिससे कि हमारे जो हिस्टोरिक और सिविलाइजेशन के जो बॉन्ड है आपस में उसे हम रिवाइव कर सकें। आइए अब जान लेते हैं शंघाई कॉपरेशन के बारे में भी, जो 1996 में शंघाई 5 के नाम से जानी जाती थी। इसके उस समय मेंबर थे जो भी आपके जैसे सोवियत यूनियन की कुछ कंट्रीज थी, जैसे रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, इसके अलावा यहाँ पे चाइना। इन सब ने मिलके उस समय अपने बॉर्डर डीमार्केशन एंड डिलिमिटेशन के लिए आपस में बातचीत स्टार्ट की, जिसे कहा गया शंघाई 5। इसके बाद 2001 में इसमें एंट्री होती है उज्बेकिस्तान की, जिसके बाद इसे कहा जाता है शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसके तुरंत बाद अगले साल इसका चार्टर आता है और 2003 में ये ऑर्गेनाइजेशन आपकी फोर्स में आती है। अब यहां पर एक चीज याद रखना, 2017 में इसमें ऐड किए गए थे India और पाकिस्तान, और अभी आने वाले समिट्स में किसी में भी आपके पार्ट बन सकते हैं ईरान और बेलारूस भी इस समिट के, यानी कि इस ऑर्गेनाइजेशन के ये दो आपके परमानेंट मेंबर और हो जाएंगे। अब यहां पे एक बात याद रखना, तुर्कमेनिस्तान जो यहां पर मेंशन नहीं है, ये भी इसका एक परमानेंट इनवाइटी रहता है, तो इसे भी इस मीटिंग में बुलाया गया है। इसके अलावा कई ऑब्जर्वर भी हैं, ऑब्जर्वर कंट्रीज, इनके बारे में आप पढ़ सकते हैं। बट ये आप ये याद रखना कि ये एक permanent inter governmental international organisation है जो कि आपकी डील करती है इस पूरे एरिया, यूरेशियन पूरे पार्ट की स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और पीस के लिए। अब यहाँ पर ये एक तरह की आपकी Eurasian politic, economic and military organisation के तौर पे काम करती है, जो एक तरह से काउंटर करने की कोशिश कर रही है नाटो को। तो यहाँ आप इसको याद रखना। अभी रिसेंटली नेपाल के प्रधानमंत्री 4 दिन की विजिट के लिए आ रखे हैं भारत में। यहाँ पर इस मीटिंग का मेजर फोकस रहेगा एनर्जी और transport सेक्टर पे। अभी 2 हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के लिए हमारी रजामंदी हुई है, यानी एमओयू साइन हुआ है नेपाल के साथ। इसमें पहला है आपका करनाली हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, जो कि करनाली रिवर पे लोकेटेड है। ये आपकी करनाली रिवर है, ये यहाँ से फ्लो कर रही है। इसके ऊपर हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं, जहाँ से 480 मेगावाट एनर्जी को जनरेट किया जाएगा। इसके साथ साथ lower Aruna hydro electricity project भी आपका खासा न्यूज़ में रहा है, इसके ऊपर भी एमओयू साइन हुआ है। अरुण रिवर जो है इसके ऊपर ये आपका प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा, इसका थर्ड फेज है। ये अरुण रिवर आपकी कुछ इस एरिया में पड़ जाती है यहाँ पे। अब बात की जाती है एक पेट्रोलियम पाइपलाइन भी हम स्टैब्लिश करने वाले हैं।
जो कि लगभग 69 किलोमीटर लंबी रहेगी, जो बिहार के मोतिहारी से जाएगी नेपाल में। इसके ऊपर लगभग 300 करोड़ का खर्चा रहेगा और 15 मंथ में ये बन के तैयार हो जाएगी। इससे कहीं ना कहीं नेपाल में जो पेट्रोल की दाम है वो दो रुपये पर लीटर कम हो जाएंगे और साथ के साथ जो पेट्रोल में अडल्ट्रेशन देखने को मिलता है वो भी कम होगा और साथ के साथ हम नेपाल में अनइंटरप्टेड ऑयल की सप्लाई को भी इंश्योर कर पाएंगे। तो ये मोतिहारी आपके बिहार में इस इलाके में है और नेपाल के अमलेखगंज एरिया में ये आपका प्रोजेक्ट लैंड करेगा। तो मतलब यहाँ पर ये पाइपलाइन बिछाई जा रही है। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। अभी रशिया और India ने मिलकर ज्वाइंट वेंचर स्टार्ट करने की सोची थी वंदे भारत के लिए, बट इसको कहीं ना कहीं अभी रोक दिया गया है। अभी डिस्कशन चल रही है आपस में। इस ज्वाइंट वेंचर में रशिया की तरफ से पार्टिसिपेट कर रही थी ट्रांसमाश होल्डिंग, वेयर एज India की तरफ से रेल विकास निगम इसमें पार्टिसिपेट कर रही थी। इन्हें कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था कि ये 120 वंदे भारत एक्सप्रेस रेलवे को बनाएंगे। अब यहां पर इन्होंने सबसे कम बिड किया था तो इस वजह से कॉन्ट्रैक्ट इन्हें मिला, बट अभी हमारे सामने कुछ समस्याएं हैं जिसकी वजह से ये प्रोजेक्ट पूरा रुक गया है। पहली चीज तो ये कि वेस्टर्न सैंक्शंस के कारण रशिया के साथ अभी फिलहाल के लिए ट्रेड करना मुश्किल हो गया, क्योंकि यूक्रेन वॉर के कारण रशिया के ऊपर बहुत से सैंक्शन लगे हुए हैं। अब पेमेंट मोड किस तरह का रहेगा वो भी हमारे लिए एक बड़ी परेशानी बन गई है। इसके अलावा यहां पर मेजॉरिटी शेयर किस कंपनी के पास रहेंगे, कि भारत की कंपनी के पास या रशिया की कंपनी के पास, ये भी एक मेजर मुद्दा है, क्योंकि रशिया चाहता है कि उनकी कंपनी को मेजर शेयर मिले, वेयर एज India चाहता है कि यहां पर इंडियन कंपनी को ज़्यादा शेयर मिले, ताकि हमें ट्रांजैक्शंस वगैरह में, क्योंकि हमें अगर मान लीजिए कोई स्पेयर पार्ट बाहर से मंगाना है तो सैंक्शन का सामना नहीं करना पड़ेगा, बट अगर रशिया की कंपनी के मेजॉरिटी शेयर होंगे तो इससे परेशानी आ सकती है। इसके अलावा इसी शेयर होल्डिंग के कारण आप ये देखते हैं कि इन दोनों के बीच में जो बैंक गारंटी के 200 करोड़ डिपॉजिट करवाने थे उसमें भी समस्या आ रही है। यहाँ पे हमारे सामने समस्या ये आ रही है कि जब आप कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले कुछ सम आपको जमा कराना पड़ता है बैंक में, मतलब कोई कॉन्ट्रैक्ट आप ले रहे हैं तो कुछ पैसा जमा कराना होता है कि अगर आप डिफॉल्ट करें तो वो पैसा आपका सीज हो जाएगा। लेकिन यहां पर ये डिपॉजिट जमा कराने में रशिया कोताही कर रहा है। अब एक बात यहां पर और समझिए कि इस रेलवे में वैसे तो ज़्यादातर पार्ट आपके इंडिजिनसली ही बने हैं, बट जैसे स्टॉक्स होते हैं, ये जो स्टॉक्स हैं ये आपके आते हैं वेस्टर्न यूरोप से और अमेरिका से। अब अमेरिका क्योंकि रशिया के साथ डील नहीं करना चाहता, ना ही वेस्टर्न यूरोप, तो इस वजह से हमारे पास इनके इंपोर्ट में भी प्रॉब्लम आ रही है, प्लस फंडिंग की भी एक प्रॉब्लम है। जैसे इतना बड़ा आपका ये प्रोजेक्ट है जिसमें 3000 करोड़ से ज़्यादा की लागत लगने वाली है, इसके लिए फंडिंग अरेंज करनी पड़ेगी। अब क्योंकि रशिया यहाँ पर एक आपका पार्टनर है तो इस फंडिंग के लिए भी हमारे को थोड़ी परेशानी आ रही है। तो आप ये मान के चलें कि इस प्रोजेक्ट में अभी हाल फिलहाल के लिए इसे हॉल्ट कर दिया गया है, जहां पर इंडियन रेलवे ये कह रही है कि हम लगातार रशिया के साथ बातचीत कर रहे हैं और आने वाले समय में हो सकता है कि ये प्रोजेक्ट फिर से स्टार्ट किया जाए।
अभी रिसेंटली India और चाइना के बीच में एलएसी इशू को लेके एक बार फिर से बैठक हुई है न्यू दिल्ली में। अब यहाँ पर दोनों जो आपकी साइड्स हैं, चाहे हम बात करें चाइना की, चाहे हम बात करें India की, इन दोनों ने अभी प्रेजेंट सिचुएशन को रिव्यू किया है आपके वेस्टर्न सेक्टर में। अब वेस्टर्न सेक्टर क्या है, ये यहाँ से स्टार्ट होता है और पूरा आपका जम्मू कश्मीर वाला पार्ट यहाँ पर कवर होता है। इसके अलावा जो हिमाचल से लेके उत्तराखंड तक का बॉर्डर है चाइना के साथ जो हम शेयर करते हैं, that is your central sector. और इसके अलावा आपका ईस्टर्न सेक्टर भी है जो यहाँ पर सिक्किम एरिया में कवर होता है और अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया में कवर होता है। इस बैठक में बात की गई है कि हमें एक दूसरे के साथ पीस को रिस्टोर करना है और साथ के साथ मेंटेन करनी है एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन को, ताकि हम किसी भी सिचुएशन का सामना कर सकें और डिप्लोमेटिक और मिलिट्री चैनल एक दूसरे के साथ डिस्कशन के खुले रखने हैं ताकि किसी भी तरह की मिस इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेट ना हो। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसके अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट चूज किए गए हैं डॉक्टर अब्दुल्ला अल मोंडोस, जो कि यूएई के एक मेट्रोलॉजिस्ट हैं। आने वाले चार सालों के लिए ये प्रेजाइड करेंगे आपकी डब्ल्यूएमओ को। अब ये डब्ल्यूएमओ जो है ये यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जो डील करती है चार चीज़ों से, जैसे वेदर, क्लाइमेट, हाइड्रोलॉजी और इन्वायरमेंट रिलेटेड फील्ड से। अब इसके टोटल 192 मेंबर्स हैं, जिसमें से भारत भी एक है। अब यहाँ आपको एक चीज़ याद रखनी है, इस डब्ल्यूएमओ को ओरिजिनली जाना जाता था इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के नाम पे। ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी 1873 में, जब आपकी पहली इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल कांग्रेस हुई थी। ये कहाँ हुई थी? वियना में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनीवा स्विट्जरलैंड में है। बाद में 1940s के दशक में इसका नाम चेंज करके वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया था। अब हाल फिलहाल में जो प्रेसिडेंट बने हैं, इनका कहना है कि इनके कार्यकाल के समय डब्ल्यूएमओ का फोकस रहेगा तीन मेजर चीज़ों के ऊपर, कि कैसे विश्व को और ज़्यादा रेजिलिएंट बना सके वेदर और क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए। साथ के साथ अर्ली वार्निंग सिस्टम पे भी इनका खासा ध्यान रहेगा ताकि ये लाखों करोड़ों लोगों की जान बचा सकें जो क्लाइमेट चेंज के चपेट में आ सकते हैं। इसके साथ साथ ये प्रमोट करना चाहते हैं नॉलेज शेयरिंग को और कैपेसिटी बिल्डिंग को, सो that जो वर्नेबल सेक्शन है या वर्नेबल कंट्रीज है उनको ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिल सके। तो आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे ईरान और तालिबान के बारे में। अब इनके बीच में एक वाटर कॉन्फ्लिक्ट ओरिजिनेट हुआ है, इसको थोड़ा समझते हैं हम। देखिए, एक रिवर के बारे में यहाँ पर बात की गई है, हेलमंड रिवर, जो कि ओरिजिनेट होती है काबुल से। काबुल में आपका वेस्टर्न हिंदू कुश है, वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है और ये ड्रेन करती है ईरान में। आपकी एक लेक है यहाँ पर, हमून लेक, यहाँ पर ये ड्रेन करती है और ये लेक आपकी फ्रेश वाटर लेक है, ये भी आपको याद रखना है। अभी रिसेंटली इल्ज़ाम लगाया ईरान ने अफगानिस्तान के ऊपर कि 1973 में इन दोनों के बीच में हेलमंड रिवर ट्रीटी हुई थी। अब इस ट्रीटी के तहत जो वाटर शेयरिंग मिलनी चाहिए थी ईरान को, वो प्रॉपर वाटर शेयरिंग कुछ सालों से नहीं मिल रही है। देखिए, ईरान ने यह कहा है कि इन्हें जो वाटर मिल रहा है वो 4% ही है, वेयर एज 96% वाटर को अफगानिस्तान खुद यूटिलाइज कर रहा है। बट अफगानिस्तान इस क्लेम को सिरे से नकारता है। इसमें दो चीज़ें कही जाती हैं इनसे। पहली चीज़ ये कही गई कि भाई आपने जो ट्रीटी की थी हमारे साथ, ना तो ये किसी देश ने रेटिफाई की थी, ना ही इसे इंप्लीमेंट कभी किया गया, तो जिसकी वजह से ये आपकी क्लेम दरकिनार करनी चाहिए। और दूसरी बात यहाँ पर यह कही गई अफगानिस्तान के द्वारा कि रिसेंटली क्लाइमेट चेंज के कारण पहले ही आपका रेनफॉल का पैटर्न काफ़ी चेंज हो चुका है, जिसकी वजह से इस एरिया में बारिश कम होने के कारण रिवर में पानी कम है, और यही कारण है कि जिसके कारण आप देखते हैं ईरान को भी पानी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पा रहा है। ऑल्दो ये जो रिवर है दोनों कंट्रीज़ के लिए काफ़ी वाइटल सोर्स ऑफ वाटर है, क्योंकि यहाँ पर आप देखते हैं इन एरिया में इरिगेशन की फैसिलिटी और ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी यही रिवर प्रोवाइड करती है। अब यहाँ आपको ईरान और अफगानिस्तान के मैप के बारे में भी पता होना चाहिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं अफगानिस्तान से। इसके नॉर्थ में तीन कंट्रीज आती हैं, T for Turkmenistan, U for Uzbekistan, T for Tajikistan. इसके अलावा यहाँ पर वेस्ट साइड में आपका ईरान आ जाता है, यानी I for Iran. और नीचे यहाँ पर अगर साउथ की बात करें या आप पूरे ईस्ट की तरफ बात करें तो India और पाकिस्तान। तो यहाँ पर I P I T U T ये आपका एक कोड बन जाएगा अफगानिस्तान के लिए। टी यू टी का मतलब Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan. I P I का मतलब ईरान, पाकिस्तान, India. आइए अब बात करते हैं ईरान की। ईरान के ईस्ट में आ जाता है आपका अफगानिस्तान, फिर थोड़ा साउथ ईस्ट में चले जाते हैं तो यहाँ पर पाकिस्तान आ जाता है, नीचे आपका गल्फ ऑफ ओमान है और साथ के साथ यहाँ पर आपका स्ट्रेट ऑफ हार्मोज आ जाता है। इसके जस्ट आप थोड़ा ऊपर की तरफ चलेंगे तो ये आपका पर्शियन गल्फ आ जाता है। यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं। सबसे पहले इराक को याद रखना जो ईरान के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ये आपका तुर्की आ गया और यहाँ पर आपका अजरबैजान है, ये आपका कैस्पियन सी है नॉर्थ में, और नॉर्थ में ही यहाँ पर तुर्कमेनिस्तान भी आ जाता है। तो इन टोटल ये वो कंट्रीज हैं जो आपको ईरान के आसपास देखने को मिलती है। आज मैं आशा करता हूं कि आप इन दोनों कंट्रीज की बॉर्डरिंग कंट्रीज जो हैं उनके नाम को कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखेंगे। आज के इस लेक्चर में इतना ही था, धन्यवाद।